इस क्वेश्चन में आपके सामने X और H एक मॉलिक्यूल बना हुआ है, वो एक एटम Y से इंटरेक्ट कर रहा है और उस इंटरेक्शन फोर्स के बेसिस पे कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है। तो ध्यान देना, आपके पास एक आपके पास X है, दूसरा H है और यहाँ पे Y है। यहाँ पे इंटरेक्शन फोर्स दिखाया हुआ है और इसमें बोला गया कि X and Y are electronegative elements. तो ध्यान देंगे, अगर X and Y electronegative हो तो यहाँ पे क्या होगा, X-H का बॉन्ड में डेल्टा नेगेटिव यहाँ बनेगा, यानी X पे डेंसिटी बढ़ेगा क्लाउड का, क्योंकि क्लाउड इधर पुल हो रहा है, और H पे डेंसिटी घटेगा और आपके Y के साथ H क्या होगा, इंटरेक्ट कर रहा होगा। ठीक, अब इसमें ध्यान देना, जो पहला स्टेटमेंट है electron density on X will increase and H will decrease, ऐसे ही है क्योंकि X ज़्यादा electronegative है तो बॉन्ड का जो डेंसिटी है, बॉन्ड का जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी हो, सो X क्या होगा, X पुल करेगा, तो यहाँ पे X पे डेंसिटी बढ़ेगा और X पे डेंसिटी बढ़ेगा तो और H पे डेंसिटी क्या होगा, घटेगा। ठीक, तो जो पहला स्टेटमेंट है ऑप्शन ए है, ये क्या होगा, करेक्ट, यानी हमारा जो करेक्ट आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन ए। बाकी ऑप्शन को भी हम क्रॉस चेक कर लेते हैं एक बार। तो बोला गया है कि बी में बोला गया है कि in both electron density will increase, ये पॉसिबल ही नहीं है कि अगर एक बॉन्ड का डेंसिटी अगर एक जगह बढ़े तो जगह क्या होगा, घटेगा, दोनों जगह इंक्रीज तो पॉसिबल नहीं है। तो बी ऑप्शन गलत होगा, सी ऑप्शन भी गलत होगा क्योंकि यहाँ पे दोनों जगह डेंसिटी डिक्रीज लिखा हुआ है, तो दोनों जगह डेंसिटी इंक्रीज डिक्रीज कभी नहीं कर सकता है, या तो एक जगह बढ़ेगा एक जगह घटेगा। ऑप्शन डी में क्या बोला गया, electron density will decrease on X and increase on H, ये भी गलत है क्योंकि अल्टीमेटली ज़्यादा अल्टरनेटिव एलिमेंट कौन है, X है, तो डेंसिटी इंक्रीज किस पे करेगा, X पे करेगा और इससे घटेगा, तो इसलिए आपका स्टेटमेंट डी भी क्या होगा, इनकरेक्ट होगा। तो अल्टीमेटली इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो कि हम लोग पहले ही बता चुके हैं। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।